हेलो दोस्तों, अगर आपको आपकी प्रोफाइल का कोई ऐसा फ़ोटो बनाना है या ऐसा कोई ब्लैक एंड वाइट फ़ोटो बनाना है या फिर कोई अच्छा यूट्यूब का थंबनेल, अभी मैं आपको बताता हूँ, अगर वैसा कुछ बनाना है, ठीक है, या फिर टी शर्ट के अंदर आपको ऐसा कुछ आपके लिखना है, ऐसा कुछ डिज़ाइन डालना है, ये सब मैं खाली बराबर बता रहा हूँ मोटा मोटा आपको। या फिर ऐसी कुछ आपको इमेजेस बनानी है, जैसे पॉडकास्ट कवर हो गया, प्रोफाइल पिक हो गया जैसे कि मैंने आपको बताया, और यूट्यूब का जो है थंबनेल हो गया, या ऐसा मैगज़ीन का कवर हो गया, या फिर इस तरीके का यूट्यूब थंबनेल जैसा कि आप देख रहे हैं, ऐसा कुछ थंबनेल वगैरह आपको बनाना हो अच्छा आपकी फ़ोटो के साथ, ये सब ऑटोमेटिकली हो जाएगा। कितनी देर में? सिर्फ और सिर्फ मुश्किल से 1 मिनट के अंदर अंदर।
वीडियो की एंड में बताऊंगा ये कौन सा ऐप है और इसमें आप आसानी के साथ काम कैसे कर सकते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको इतना बता दूं, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
आप ये सब आसानी के साथ कर सकते हो। आपको ऐसा कोई आपका पोर्ट्रेट फ़ोटो बनाना हो, आपको पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो बनाना हो, आसानी के साथ आप कर सकते हैं। तो चलिए मैं अभी आपको बताता हूँ इसमें कैसे काम होता है और आप इसमें कोई भी फ़ोटो को आसानी के साथ उसका बैकग्राउंड कैसे क्रॉप कर सकते हैं, ये सब चीज़ें कैसे कर सकते हैं, चलिए अभी मैं आपको बताता हूँ। उसके लिए आपको जो है कि प्लस के आइकन पे आना है। प्लस के आइकन पे आ गया मैं। अभी यहाँ पे फ़ोटो ले लिया मैंने, ये चूज़ कर लिया फ़ोटो। फ़ोटो आप देख सकते हैं अभी ये स्कैन हो रही है। स्कैन होने के बाद ये AI के थ्रू डिटेक्ट कर लेगा। डिटेक्ट करने के बाद इसका बैकग्राउंड ये जो है आसानी के साथ इरेज कर लेगा, जैसे कि आप अभी तस्वीरों में देख सकते हैं। देखिए इसका बैकग्राउंड आसानी के साथ इरेज हो चुका है और अलग अलग तरीके का सजेशन ये लोग दे रहे हैं कि इसमें कौन सा बैकग्राउंड अच्छा लगेगा। ये देखिए इसका ये ओरिजिनल बैकग्राउंड आ गया, जैसा कि आपके सामने आप देख सकते हैं, और साथ में ही ये पिक्चर जो है पूरी कलर हो गई और इसके पीछे का बैकग्राउंड जो है ब्लैक एंड वाइट हो गया, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसमें आप अलग अलग तरीके का क्या कर सकते हैं, सब कुछ आपके सामने आ गया। इसमें देखिए ये और इन्हेंस हो गई है, इसमें फोटो को जो है और बॉर्डर आ चुका है। इसमें नीचे स्क्रॉल कर रहा हूं मैं तो अलग अलग तरीके का देखिए। अभी एग्जाम्पल मान लीजिए इसमें प्रो लिखा है। प्रो का मतलब क्या होता है, पैसा देके ये वाली इमेज आपको डाउनलोड करनी पड़ेगी, क्योंकि कुछ इमेजेस इसमें ज़्यादातर फ्री है, कुछ अच्छी वाली जो है वो प्रो है, मतलब उसका पैसा लगता है। ये देखिए अलग अलग तरीके का आ चुका है इसमें इमेजेस, लेकिन ये प्रो है, इसका पैसा देना पड़ेगा। सेम चीज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं, अलग अलग तरीके का इसमें बैकग्राउंड जो है चेंज हो चुका है और जो प्रो वाली चीज़ें हैं उसका आपको पैसा देना पड़ेगा। सेम चीज़ इधर भी है।
आप देख सकते हैं मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ, यहाँ पे आ चुका हूँ सॉलिड कलर, मतलब इसमें बैकग्राउंड भी जो है चेंज होके आपको मिल रहा है, ठीक है। तो ये देखिए डायनामिक पोर्ट्रेट, इसमें अलग अलग तरीके का ऑटोमेटिकली डिज़ाइन होके भी आ चुका है। आपको जैसा चाहिए आप वैसा डिज़ाइन भी ले सकते हैं आपके सामने। ये देखिए यहाँ पे कट भी आ चुका है आर्टवर्क के हिसाब से, आर्टवर्क के अकॉर्डिंग आपको जो चाहिए आप वैसा ले सकते हैं। इसमें काफ़ी चीज़ें हैं, अगर हर चीज़ बताने जाऊँगा तो वीडियो लंबी हो जाएगी, ठीक है। मैं मोटा मोटा इसमें कुछ चीज़ें बता देता हूँ, जैसे सॉलिड कलर, इस पर ऑरेंज पे आके मैंने टिक किया और मैं चाहता हूँ कि अभी इसमें कलर चेंज करना तो बैकग्राउंड पे आके मैं टिक करूंगा। यहाँ पे जो भी कलर चाहिए मैं वो कलर ले लूंगा। फिल पे आके मैंने टिक किया, टिक करने के बाद ये देखिए अलग अलग तरीके के कलर है, जो कलर चाहिए मैं वो ले लूँगा। लेकिन इसमें एक चीज़ है, अगर आपका अकाउंट प्रो नहीं है तो photo room का है, इसमें एक वाटर मार्क आता है जो कि आपको लेना पड़ेगा, मतलब वो फोटो के साथ ही डाउनलोड होगा। उसके बाद चाहिए तो आप क्रॉप करके कहीं पे भी आप डीपी रख सकते हैं। तो ये देखिए आसानी के साथ ये जो है इसका बैकग्राउंड जो है चेंज हो चुका है। अभी देखिए ब्लर, ब्लर क्या होता है अभी मैं आपको बताता हूँ। इसका बैकग्राउंड जो है सॉलिड है, इसका बैकग्राउंड अगर कोई दूसरा होता तो यहाँ पे ये ब्लर आपको आसानी के साथ दिखने में आ जाता, लेकिन इसका बैकग्राउंड सॉलिड है, मतलब सिंगल कलर है, इसके लिए आपको ब्लर का अभी इसमें पता नहीं चलेगा। इसका बैकग्राउंड अगर कोई दूसरा होता, मतलब कोई जंगल वगैरह कोई दूसरी सीनरी होती या पैटर्न होता, तो उसमें इजीली आप इसको ब्लर कर सकते हैं। अभी चलिए हम इसमें फोटो में थोड़ी सी एडिटिंग करते हैं। एडिटिंग करने के लिए आपको कहाँ आना है, ऑब्जेक्ट पे आना है, ठीक है। ऑब्जेक्ट पे आ गया मैं। ऑब्जेक्ट पे आने के बाद देखिए अलग अलग तरीके की चीज़ें हैं। अगर इस फोटो को आपको ब्लर करना है तो ये देखिए ब्लर पे आके टिक किया, ये देखिए आप हल्का हल्का आप देख सकते हैं ब्लर दिख रहा है आपको। अलग अलग तरीके की चीज़ें हैं, इसमें आप कुछ जो चाहिए वो ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। अभी फिलहाल मैं नन कर देता हूँ, नन पे मैंने टिक किया ताकि ये ओरिजिनल ही रहे। वापस ऑब्जेक्ट पे आया, ठीक है। अभी मैं इसको जो है शेडो देता हूँ। शेडो के लिए शेडो पे आके मैंने यहाँ पे आके टिक किया, ठीक है। टिक करने के बाद आप देख सकते हैं इसमें कलर जो है ब्लैक ले लिया, या कोई दूसरा भी कलर ले सकते हैं, लेकिन ब्लैक क्या दिख के आता है तो इसके लिए ब्लैक, ठीक है। ये देखिए इसका रेडियस है, मतलब कि कितना बीच के वहाँ से फैलना चाहिए वो है, और ये इंटेंसिटी है कि कितना पीछे से मतलब डार्क जाएगा, ये उसको बोलते हैं। मूव मतलब मूवमेंट, मतलब ये पीछे लड़की के पीछे से आ रहा है, आप चाहिए तो इसको कहीं पे भी मूव कर सकते हैं। देखिए मैं हाथ की मदद से, मतलब यहाँ पे मैं इतने पोर्शन में उंगली रख के किस कहीं पे भी ये ऑब्जेक्ट को, मतलब ये जो शेडो है उसको मूव कर सकता हूँ। वैसे अभी होने के बाद मुझे डन पे टिक करना है। ये हो गया इसका शेडो है। तो इसकी मुझे ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट थोड़ा एडजस्ट करना है तो मैं एडजस्ट पे आया। ये देखिए अलग अलग तरीके की ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट है, आप जैसा चाहिए वैसा एडजस्ट कर सकते हैं, आपके सामने है। कॉन्ट्रास्ट भी आप देखिए मैं थोड़ा बढ़ा देता हूँ, देख रहे हैं आपके सामने है। आप ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट आप अपनी ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, अपनी फोटो के अकॉर्डिंग आप एडजस्ट कर सकते हैं। अब मैं चाहता हूं कि इसमें कोई दूसरा एक और फोटो ऐड करूं, तो उसके लिए आपको प्लस पे टिक करना है, ये प्लस बटन पे अभी मैं टिक करता हूं।
अभी इस पर क्या ऐड करना है आपको, इसके ऊपर कुछ ऐड करना है, इमेज ऐड करना है या फिर टेक्स्ट ऐड करना है, तो आप आसानी के साथ कर सकते हैं। मान लीजिए इस पर मुझे अभी टेक्स्ट ऐड करना है, तो टेक्स्ट पे मैंने टिक किया, टिक करने के बाद लिख दिया मैंने कूल पिक, एग्जाम्पल मान लीजिए कूल पिक, उसके बाद डन पे टिक किया। अभी ये देखिए इसको यहाँ से छोटा किया, यहाँ पे मैंने इसको यहाँ पे आके रख दिया। छोटा बड़ा आप अपने अकॉर्डिंग हाथ कर सकते हैं। यहाँ पे आके मैंने टिक कर दिया। आसानी के साथ आप ऐसे टेक्स्ट भी ऐड कर सकते हैं। इसमें अगर आपको इमेज ऐड करना है तो चलिए वो भी मैं आपको बताता हूँ कैसे ऐड करेंगे। वापस प्लस पे आना है, अभी मैं इमेज लेके आपको बताता हूँ। मान लीजिए देखिए मैंने शाहरुख खान का फ़ोटो लिया। ये फ़ोटो लेने के बाद देखिए शाहरुख खान के फ़ोटो को स्कैन कर रहा है, इसका पूरा पूरा पीछे का बैकग्राउंड जो है इरेज हो जाएगा, सिर्फ ये ट्रांसपेरेंट इमेज रहेगी। ये इमेज आ गई आपके सामने। ये इसको मैंने छोटा करके इधर रख दिया, देखिए आपके सामने है। ये लड़की को पकड़ा, इसको भी उठा के मैंने इधर रख दिया। अब ये लड़की देखिए शाहरुख खान के पीछे चली गई। शाहरुख खान को पीछे जाना चाहिए, लड़की को आगे आना चाहिए। उसके लिए आप क्या करेंगे, उसके लिए आप अरेंज पे आएंगे। अरेंज पे आने के बाद आपको फ्रंट पे टिक करना है। फ्रंट पे टिक करें, देखिए लड़की सामने आ गई है, शाहरुख खान पीछे चला गया। फ्रंट पे टिक किए तो आपने, ये देखिए आसानी के साथ आप इसको अभी बड़ा छोटा कर लीजिए। शाहरुख खान को मैं अभी थोड़ा छोटा करता हूँ, यहाँ पे रखा हूँ मैंने तो, और ये जो है थोड़ा कूल पिक को बड़ा कर देता हूँ मैं, ये बड़ा कर दिया मैंने। तो आसानी के साथ आप इसका फ़ॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ से आप आराम से फ़ॉन्ट ले लीजिए, फ़ॉन्ट चूज़ करना है जो वाला वो फ़ॉन्ट चूज़ कर लीजिए। आपके सामने मैंने ले लिया हूँ, डन पे टिक किया हूँ, ठीक है। इस फ़ॉन्ट का कलर चेंज करना है तो आप कलर चेंज कर दीजिए। अभी फ़िलहाल मैंने ब्लू लिया है तो ब्लू दे दिया मैंने इसको। को सेम फ़ॉन्ट को शेडो देना है तो शेडो दे दीजिए यहाँ से। जैसे मैं मूव करता हूँ यहाँ से शेडो, तो यहाँ पे फ़िलहाल इसका शेडो यहाँ पे ले लिया, डन किया, ठीक है। और उसके बाद अगर फ़ॉन्ट को मुझे आउटलाइन भी देना है तो आउटलाइन भी मैं दे सकता हूँ। कलर ले लिया इसका, समझ लीजिए वाइट, ठीक है। साइज़ मैंने छोटा करना है तो साइज़ भी बड़ा छोटा आप कर सकते हैं, मैंने साइज़ छोटा किया। ये हो गई है हमारी फ़ोटो जो है रेडी। अगर इसको अभी आपको डाउनलोड करना है तो आप यहाँ पे डाउनलोड पे, मतलब इस पे टिक करके इसको फ़ोटो को डाउनलोड भी कर सकते हैं आसानी के साथ। तो चलिए अभी मैं डाउनलोड करता हूँ, लेकिन एक शर्त है कि यहाँ पे वाटरमार्क आता है Photoroom का, जो कि आपको लेना पड़ेगा क्योंकि आपका प्रो वर्जन नहीं है। ये देखिए आपके सामने जैसी मैंने ऊपर डाउनलोड पे मैंने टिक किया, टिक करने के बाद हमारे सामने ऑप्शन आ गया सेव टू गैलरी, शेयर और वाटरमार्क। सेव टू गैलरी आराम से हो जाएगा, लेकिन अगर आपको वाटरमार्क निकालना है ये वाला तो आपको जो है प्रो वर्जन खरीदना पड़ेगा। अगर मुझे तो लगता है कि ज़्यादातर लोगों को वाटरमार्क से फ़र्क नहीं पड़ता है तो सेव टू गैलरी सब वही ले लेते हैं फ्री वर्जन।
अभी चलिए मैं आपको बताता हूँ कि YouTube का थंबनेल हम कैसे बनाते हैं। मान लीजिए कि मैंने ये वाला थंबनेल जो है चूज़ कर लिया YouTube का, ठीक है। अब इस पे आ गया मैं, ये अभी ये डाउनलोड हो रही है इमेजेस वर्क होने के लिए। जैसे ये डाउनलोड होगी आपको यहाँ पे देखिए मैं आया पर्सन पे आया। अब यहाँ पे मुझे चेंज करना है इसको, तो मैं क्या करूँगा, रिप्लेस पे आऊँगा, मतलब अपनी फ़ोटो के साथ इसको रिप्लेस करना है। रिप्लेस पे आया, आने के बाद ये फ़ोटो ले लिया। अभी देखिए अगेन ये फ़ोटो स्कैन हो रही है, इसका बैकग्राउंड इरेज हो गया। ये देखिए आसानी के साथ ये उसी फ़ोटो के साथ रिप्लेस हो गई। अब इसको मैं जैसा चाहिए वैसा रख सकता हूँ, इसके बॉर्डर वगैरह भी वैसे ही हो गए हैं। और स्टे होम लिखा है, मुझे यहाँ पे टिक चेंज करना है तो इस पर आके मैं डबल टैप किया, डबल टैप करके जो चाहिए मैं वो लिख सकता हूँ। जैसे मैं मेरा नाम ही लिख देता हूँ, एग्जाम्पल मान लीजिए यासिर, ठीक है, यासिर लिख दिया मैंने। यहाँ पे आके थोड़ा सा इसको बड़ा छोटा कर दिया, आपके हिसाब से आपको करना है तो। ये जो है पीछे का जो आर्टवर्क है इसको आपको जहाँ पे भी रखना है वो भी आप इसमें रख सकते हैं आसानी के साथ। ये देखिए मैंने इसको यहाँ पे रख दिया। और यहाँ पे इस पर कुछ लिखना है तो आप आसानी के साथ लिख भी सकते हैं। जैसे टेक्स्ट ऐड करना है, जैसे कि मैंने पहले भी बताया, प्लस पे आ गया मैं, प्लस पे आके टिक किया। ये एग्जाम्पल मान लीजिए टेक्स्ट ऐड कर देता हूँ मैं, please check my photography, example लिख रहा हूँ मैं, आपको जो चाहिए आप लिख सकते हैं। फोटोग्राफ्स एग्जाम्पल ले रहा हूँ मैं, ठीक। ये आ गया टेक्स्ट, टेक्स्ट को मैंने छोटा किया, काफ़ी बड़ा हो गया, डबल टैप किया, इसको यहाँ पे आके एंटर किया, इसको यहाँ पे आके एक एंटर किया, एक के नीचे एक आ गया ये एग्जाम्पल, ठीक है। यहाँ पे आया मैं, इसको टिक किया यहाँ पे। अब थोड़ा बोल्ड फॉन्ट ले लेता हूँ मैं, फॉन्ट पे आ गया, ठीक है। एंटन फॉन्ट ले लिया मैंने, इस पर आके टिक किया मैंने। कलर थोड़ा चेंज कर लेता हूँ मैं, कलर पे आया, आने के बाद एग्जाम्पल मान लीजिए थोड़ा सी डार्क कलर लेता हूँ ये वाला, और इसको जो है आउटलाइन भी देता हूँ ताकि अच्छे से दिखे मेरा फोटो। तो आउटलाइन भी ले लिया मैंने, साइज़ कलर ले लिया आउटलाइन का वाइट। आसानी के साथ अभी मेरा टेक्स्ट जो है दिख रहा है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से आप आसानी के साथ अपना YouTube का थंबनेल भी बना सकते हैं। कितनी देर में हुआ एकदम अच्छे से ये थंबनेल भी, मुश्किल से 1 मिनट के अंदर आपका थंबनेल जो है बन गया है YouTube का। तो इसमें काफ़ी फीचर्स है, सब बताने जाऊंगा तो वीडियो काफ़ी बड़ी हो जाएगी, आप एक एक करके प्लीज़ चेक कीजिए।
तो दोस्तों उसके लिए आपको गूगल प्ले स्टोर में आना है और गूगल प्ले स्टोर में आने के बाद आपको photo room remove background नाम का ऐप डाउनलोड करना है।
जाते जाते दोस्तों आपको इतना ही बोलना चाहूँगा, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें।